तो दोस्तो रिसेंटली नथिंग कंपनी जो काल पे ने बना रखिये उन्होंने अभी अभी अपना इवेंट किया है रिसेंटली जिसका मैंने काफी पहले आपको बता दिया था यह चैनल को अगर आप फॉलो करते हो तो आपको पता है कि एडवांस में चीज़ा आपको बता लाओंगा इस वीडियो में वीडियो को इन तक जरूर देखना जानने के लिए काफी मस्ते वाई काफी एक्साइड़ हूं नथिंग ब्राइंड के लिए तो बस बिना खिस देरे के लेट्स गेट स्टाइड है है नमस्कार दोस्तों मेरा ना मैं आईश आप देखने टेका कर दिया है कि वो एक स्मार्टफोन लाने वाले हैं और कुछ एक एलियन सा ऐसे हाइरोग्लिफ सा दिखा दिया कि आपको शायद अभी समझ में नहीं आ रहा होगा बाद में समझ में आएगा तो भाई मैं आपको समझा देता हूं अभी ही कि उसका क्या मतलब था उसका जो नहीं पार्ट जो है फोन का छुपा रहने वाला है बाकी सब कुछ एक्सपोजड होने वाला है तो आपने लीक्स में काफी सुन लिया होगा कि बैक पैनल जो है ट्रांस्परेंट होगा मी अल्ट्रा वगर जो जन्होंने अटेम्ट किया था वैसा होगा तो वह काइंड में काल पेई ने यही बोला कि स्मार्ट फोन कंपनी काफी बोरिंग हो गई है इंडस्ट्री काफी स्टाग्नेंट हो गई है कोई इनोवेट नहीं कर रहा है एपल के अलावा वह मुझे सुनकर थोड़ा फणी लगा क्योंकि कुछ साल पहले तक वो खुद वन प्लस चला र सबस्क्राइब और इनोवेशन उतना ज्यादा नहीं हो रहा है पर एगदम नहीं हो रहा है बोलना भी साई नहीं होगा इनीवेश कमिंगत साछी Pike फोन वन तो वाई इवेंट में बटाया कि सुटन सामर मतलब कि में जून महीने के आंदर इह सा ऑम शोन होते पीडिखे औ और इसके अंदर एक OS आएगा नथिंग OS और यह नथिंग OS बोलने के लिए एक अलग से है पर वह एंड्रोइड का एक और इसके अंदर उसके उपर इन्हों ने वह अपनी डॉट मैट्रिक्स वाली थोड़ी सी स्किन चढ़ाई है जहां पर आपको वह डॉट डॉट वाला सब कुछ पैटर्न दिखने वाला है इनके विजिट्स भी जो है नए नए डॉट वाले आने वाले और मस्त अब सबसे ज चीज़े अक्सेस कर पा रहा है काफी दर स्मार्ट और इनोवेटिव है यह का उप्शन उसके लब उन्होंने एक म्यूजिक रिकॉर्डर भी शेर किया था इवेंट के अंदर तो म्यूजिक रिकॉर्डर में लोग ने दिखाया था कि कैसे आप रिकॉर्डिंग कर सकते हो ट्रैक को आगे या पीछे करने के लिए तो सही है मतलब कुछ इनोवेटिव चीज़ करें लोग यूई वगरा के साथ और फंक्शनलिटी से साथ जो कि इनोवेटिव है और कोई भी ऐसे टेक नर्ड जो हम लोग है उनको थोड़ा एक्साइट कर देती है ऐसी कंपनी जाकी की चलो कुछ नया आ रहा है सबसे खुश होने वाली बात तो यह है कि इसमें स्पेक्स काफी मस्त आने वाले स्नाप ड्राइगन का प्रोसेसर होगा 50 मेगा पिक्सल का सोनी का कैमरा होगा और उसके अलावा जो डिस्प्ले है वो एमॉलेड डिस्प्ले होने वाली है और मोर जिन साल का यह लोग अप्डेट्स जो है प्रॉमिस कर चुकें इसी इवेंट में तो यह काफी मस्त चीज़ है फाइनली हमें एक और नौन चाइनीज ओफरिंग होगी जो अच्छा सॉफ्वेर अच्छा स्पेक्स और अच्छी प्राइस में देगा तो यह जो है फोन आए कर दिया अभी और एको सिस्टम का मलब होता है फून टाबलेट्स लाप टॉप बेसिकली एपल का एक अल्टरेंटिव बनान चाहते हैं जाके जहां में दिवाइसेज मुस्टे कनेक्टेट तरीके से काम करें और ना सिर्फ इनके नतिंग वाले प्रॉडक्स बल्की और भी इको सिस्टम में लोग इसीली इंटिग्रेट कर पाएं बाकी ब्राइंट के प्रॉडक्स काफी जादा एक अंबिशियस आईडिया लगता है पर काफी लुक फॉवड कर रहा हूं अगर सची में लोग ऐसा कुछ बना देते हैं तो काफी मस्त हो जाएगा तो एनिवेज क् में सेंट करेंट करेंग काफी जोग करीं अपने और बस बता दो नीचे और वीडियो को यहां तक देखी लिया है थोड़ा दुख होता है लाइक करके जाओगे मुझे भी खुशी मिलेगी वीडियो और चैनल को ग्रो करने में हेल्प मिल जाएगा उसके अलावा बाई सब्सक्राइब अगर नहीं क्यारो कर लो सब्सक्राइब बटन को दबाके उसके बगल में दबादो नोडिकेशन बेल ताकि आपको ऐसी मस्त कमाल दमाल लीक्स आती रहे उसे के साथ इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद मैं मिलता हूँ मेरी अगली वीडियो में कर दो कर दो